नमस्कार आप देख रहे हैं दाजादी इस वक्त हमें भीटा के स्री सिताराम आसरम में यहां आसरम किसान आंदोलन के प्रनेता रहे स्वामी साहजानन सरसती का है यह अस्थान जो है किसान आंदोलन का सेंटर हुआ करता था आज यहां पर स्वामी साहजानन सरसती पर एक ब् किया है आईए हम इन से जानते हैं स्वामी साजारान सरसती के बारे में आप अमेरिका के विश्वविद्याले में के सलेबस में आप सुमी साजारान सरसती को पढ़ा रहे हैं तो ऐसा क्या चीज है जो आपको प्रभावित किया और आप अपने वहां के सलेबस में बच्चों क कोई सेंट्रलाइज सिस्टम नहीं है, काफी इंडिविजुलिस्ट सिस्टम है, व्यक्तिगत रूप से हम डिजाइन करते हैं सिलबिस्को, तो इसलिए स्टुडेंस पर सकते हैं गांधी के बारे में, गांधी के राइटिंग, इंस्वराज जो हैं, और नेरू, इसके बारे में, और फिर भी हम, क्योंकि स्वामी जी हमको बहुत प्रभावत किया, इसका लाइफ जो था, मेरा जीवन संगर, तो हम लग रहा था कि मेरे अपने, मेरे स्टुडेंस को भी पढ़ना चाहिए इसको, तो क्योंकि स्वामी बहुत इंपोर्टन्ट थे, स्वातंत्रता अंदोलन में, और जमिनदारों के किलाफ और मजदूरों और किसानों के नेते के लीडर थे, तो बिना स्वामी जी, बिना स्वामी का लाइफ, पूरा भारत का इतिहास नहीं समझ सकते हैं, तो सर्व, स्वामी जी के बारे में आप कब जाने थे और कौन सा पक्षुन का था जो आपको सबसे ज़्यादे प्रभावित किया था, स्वामी जी के बारे में? इसका लाइफ, अर्ली लाइफ, हमारे लिए सबसे दिल्चस्प हैं, इसका यूथ और जब वो सन्यास लिया, सन्यासी बने, उसके बाद जब इस आश्रम को स्थापत किया और बुमिहारों और किसानों और मजदूरों को के लिए काम किया, लेकिन मेरे सोच हैं कि बिना इसका सन्यासी और सन्यास होने के बिना इससे सफल नहीं हो सकता, क्योंकि वो दंदी सन्यासी थे और इस दंद के साथ ये स्वामी जी ने किसानों के लिए लडाई करते थे, तो इसका इसका रेप्यूटेशन और इंटेलिजेंस इतने तेज और ताकत वारी है के सफल हो सकता है, तो इसका सन्यासी, तो इसका सन्यासी, यह जाना चाहेंगे, यह आरे दर्सक जाना चाहेंगे, जिस पर ने रिसर्च किया है, और इस रिसर्च में सभाविक है कि भारत के लोग से भी आप लोगों ने मदद लिया होगा उस रिसर्च में, तो किन-किन लोगों ने आपकी सहायता की, रिसर्च में क्या सामने आया है, इन तमाम चीज़ेंगे हम चाहेंगे कि पहली बात हैं कि सब लोगों को मेरा जीवन संगर्ष पर परना चाहिए, क्योंकि इसका अपने दृस्टिकों से बताते हैं क्या का इंपोर्टन्ट है, यह स्वामी जी की किताब है, अपने जीवन के बारे में, तो पूरा लाइफ का, इसका गाउं, इसके बच्पन, मेरिज, सन्यास लेने के बाद, पुरा भारत गुमे थे, उजेन से मतुरा, केदरनात, बदरनात तक, बनारस का अपने एड्यूकेशन में, शास्त्रा वगेड़ा पढ़ है, तो और फिर उसके बाद, पूलिटिक्स में क्यों गये थे, इसके चैप्टर हैं, में सन्यासी पूलिटिक्स में क्यों पढ़ा, और गऑ। जानोजिए के कारण पहले में, लेकिन उसके बाद इसका, इसका इन्टरैक्शन पेजन्ट किसानों के साथ और मजदूरों के साथ इसका इंटरेक्शन अपना एवलूशन हुआ तो यह सब वेरी इंपोर्टन है सार एक चीज और कि यह जो साधू का राजनीती में आना यह केवल भारतिय परिगटना है क्या आप लोग तो दुनिया के विविन देशों में जाते हैं यह लेक्शर देते होंगे तो क्या किसी और देश में भी स्वामी साहजानन जैसे व्यक्ति तो आपको मिला उनके बारे म नहीं कोई नहीं है स्वामी या सन्यासी जो पॉलिटिक्स में यहां होता है लेकिन बाहर नहीं होता है क्यों यह बहुत वहत्वपूरण फरक हैं हमारे देशों के बीश और सर चुकि आप भारतिया इतिहास विवाग के प्रफिसर हैं कई दफे आप आपका भारत आना है आपको भारत को लेकर के वहां कि आनिदेश अनुभाव मेरा अभी अब हम दो प्रोजेक्स पर दो विशे पर काम कर रहे हैं एक बुंडेलकंड के बारे में बुंडेलकंड और हमको बुंडेलकंड बहुत पसंद हैं अजेगर, कलिंजर, अतारवा शताबदी में गुसा जो लड़ाई करते थे नागा सादों के उस समाइका और फिर इस पर हम काफी बहुत काम किये हैं अभी हम दो कविता अनुबाद कर रहे हैं दो तीन कॉलिग्स के साथ हम अनुबाद कर रहे हैं दो एक पदमाकर का कविता हिम्मत बहादूर विरुदाव अली उसका नाम है और दूसरा है मान कवी का इसका नाम है अनुपा प्रकाश और तो दूसरा प्रोजेक्ट हैं 1857 के बाड़े में हैं तो यह सब ऐसे ही है अपने जो कम किया है स्वामी साजय न सरसती को लेकर के जो सूध आपने किया है उसके वारे में हम लोग जानना चाहे या नहीं पीड़ी जानना चाहे तो कैसे जान पाएगे आपने जो किया है एक बुक है पेजन्स और मंक्स इन बिटिश इंडिया किताब है ओनलाइन पर हैं मिल सकते हैं युनिवरसिटी आफ कालिफोर्निया प्रेस से प्रकाशित हुई 1996 में तो पेजन्स आफॉर्णिया प्रिटिश इंडिया मतलब किसान और सादू इन बिटिश आस्वती इसमें बहुत पार्ट नहीं प्ले करता हैं लेकिन इसमें हैं और इसके अलावा एक बुक हैं वाल्टर हाउजर का बिहार प्रोविंशल किसान सभा और इसके लिए मैंने एक भूमी का लिखा और वो मनोहर प्रेस का हैं तो ताजन नाइंटी में प्रकाशित ही हैं तो यह दो किताबों है यहां हमसे बात्चीत करने के लिए तो यह थि प्रफेसर जो अमेरिका के वश्यलियों ब्स बीद्याल्यय और बारतियाद्यास्र सथी के जो आश्र मासरम में स्वामी साजानान ना viewed तो यही है तो वीडियो को श correct करे और लाईक करे वह बहुत- झाल झाल